स्वागत हमारा यूट्यूब चैनल में। देखिए आज के इस वीडियो में देखेंगे Class 9 Term 2 Examination 2022 सामाजिक विज्ञान यानी आपका Social Science का जो आपका एग्जाम होगा 28 जून को, उसका आज हम लोग जो मोस्ट VVI Subjective प्रश्न को आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाएगा। इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहेगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए आपका जो Class 9 का Social Science का आज के इस वीडियो में हम लोग जो है केवल 3 नंबर वाला प्रश्न आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं और आपका जो है 2 नंबर वाला प्रश्न का वीडियो बन चुका है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं तो 5 नंबर वाला भी प्रश्न का वीडियो लाएंगे, कमेंट में जरूर बताइएगा। और आज के इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि आपका जो आज के इस वीडियो में हम लोग जो 3 नंबर वाला प्रश्न का वीडियो आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए आपका जो 3 नंबर का जितना भी प्रश्न होगा 3 नंबर का, वो सब आपका जो खंड बा में पूछे, ठीक है। खंड बा में ये सब आपका जो प्रश्न पूछेगा। तो देखिए आपका जो प्रश्न पहला आपका जो पूछता है, देखिए यहाँ पर 8 लिखा है, कोई दिक्कत मत लीजिएगा, क्योंकि आपका जो 8 से लेकर 14 तक का जितना भी प्रश्न रहेगा एग्जाम में, वो सभी आपका जो 3 नंबर ये प्रश्न रहेगा, ठीक है, 3 नंबर वाला। और 1 से लेकर 7 तक का जितना भी प्रश्न रहेगा वो आपका जो है 2 नंबर वाला प्रश्न रहेगा। और बच गया आपका 15 से लेकर 19 तक, तो 15 से 19 तक आपका 5 नंबर वाला प्रश्न रहेगा। इसका कमेंट में बताइएगा तो मैं आपका जो वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में अंत तक बने रहेगा, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि इस वीडियो का हर एक प्रश्न को आप अच्छी तरह से देखिएगा, क्योंकि आपका जो इस वीडियो से हर अधिक से अधिक प्रश्न आपका एग्जाम में पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर अंत तक बने रहेगा। जहाँ से भी दिक्कत होता है सीधा कमेंट में जरूर बताइएगा। तो देखिए आपका जो पहला प्रश्न पूछता है कि नाज़ीवाद की मुख्य विशेषता क्या थी, ठीक है। 8 नंबर में आपका 3 नंबर का प्रश्न पूछे, 8 से लेकर 14 तक है, ठीक है। तो दिक्कत नहीं लीजिएगा, सभी प्रश्न को अच्छी तरह से देखिएगा, ठीक है। उत्तर हो जाएगा इसका नाज़ीवाद के अनुसार राज जो है राज सबसे ऊपर होता है, ठीक है। किसका अनुसार? नाज़ीवाद के अनुसार जो राज जो है सबसे ऊपर होता है और लोग जो है राज के लिए है, लोग किसके लिए है? राज के लिए है, और ना कि जो है आपका जो है राज लोगों के लिए। लोग जो है राज के लिए है और राज जो है लोगों के लिए नहीं है। नाज़ीवाद लोकतंत्र तथा समाजवाद को जड़ से मिटा देना चाहता था, यही आपका जो नाज़ीवाद का मुख्य विशेषता हो जाएगा। आगे देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है 9 नंबर कि वनों का जीविका से किस प्रकार का संबंध है, ठीक है। उत्तर हो जाएगा वनों की हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। वन बाढ़ तथा भूमि कटाव से रोकथाम करता है। वनों से हमें कोई प्रकार का जो है कई प्रकार के खाने के सामान मिलते हैं। वन वनों कई प्रकार का पशु पक्षी रहते हैं। वन नहीं रहने पर ये पशु पक्षी भी विलुप्त हो जाएंगे। देखिए जंगल से हमें जो बहुत ही महत्वपूर्ण बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ मिलता है जो हमारे जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। और ये जो जंगल है आपका जो बाढ़ से भी बचाता है, क्योंकि बाढ़ आने से जो जंगल रहता है वहाँ पर जो बच जा जंगल से बच जाता है और आपका जो गांव के लोग हैं वहाँ पर पानी थोड़ा कम जाता है। और देखिए आपका जो वनों को लुप्त होने से पशु पशु पक्षी जितने भी है आपका जो विलुप्त हो रहे हैं, क्योंकि आजकल में जो है तुलना आप जो है उन्नीस सौ नब्बे से कीजिएगा तो उसमें जो है जंगल में बहुत अधिक पशु पाया जाता था, लेकिन आज तो आपका 2022 में पशु पक्षी का बहुत ज़्यादा विलुप्त होना यही कारण है क्योंकि जंगल जो आपका नष्ट हो रहा है। आगे देखिए आपका जो दस नंबर का प्रश्न है कि निर्धनता रेखा में जो है समय और स्थान के साथ साथ परिवर्तन होता है, उदाहरण के साथ कथन का समर्थन करें। उत्तर हो जाएगा जो लोग अपने बुनियादी सुविधाएं जैसे रोटी, कपड़ा, मकान की जरूरत को भी पूरा नहीं कर पाते हैं उसे निर्धनता रेखा से नीचे माना जाता है। पर समय और समय के साथ यहाँ लिख दीजिएगा समय और स्थान के साथ, ठीक है, समय और स्थान के साथ इस रेखा में परिवर्तन होता है क्योंकि हर जगह अलग अलग लोग रहते हैं। तो देखिए आपका जो निर्धनता रेखा है ये जो आपका नीचे किस लोग को माने हैं तो जो लोग अपना रोटी कपड़ा मकान को नहीं जुटा पाता, ठीक है, अपना जीने के लिए आवश्यक बुनियादी जैसे हो गया रोटी कपड़ा मकान को जो है जुड़ा नहीं पाता, यानी ज़रूरत ये सब ज़रूरत की चीज़ें को वो जो है पूर्ति नहीं कर पाता है, उसे निर्धनता रेखा के नीचे मानेंगे। और ये जो समय और स्थान के साथ साथ यहाँ अलग अलग जगह में अलग अलग लोग जो है रहते हैं, यही को निर्धनता रेखा कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए आपका जो ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि कौन लोग खाद्य सुरक्षा से अधिक ग्रस्त है, ठीक है, कौन लोग खाद्य सुरक्षा से अधिक ग्रस्त है तो निम्न लोग खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त है। पहला हो जाएगा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ी जाति के कुछ लोग जिनके पास भूमि नहीं होती है फिर भी या फिर भी भूमि की उत्पादन बहुत कम होती है, वे खाद्य की दृष्टि से शीघ्र सुरक्षित रहते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपका जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति जो है ये जो है किसमें पिछड़ी जातियां के कुछ वर्ग जो है जिनके पास भूमि नहीं होता, ठीक है, फसल उगाने के लिए भूमि नहीं होता है और भूमि की उत्पादकता भी बहुत कम होता है और जिसके कारण जो है इस इनके पास खाद जो है नहीं जो भोजन इनके पास नहीं रहता है, जिसके कारण इन्हें असुरक्षित माने जाते हैं। आगे देखिए दो नंबर का पॉइंट हो जाएगा आपका कि जैसे जैसे पॉइंट है सभी को अच्छी तरह से देखिएगा और जितना भी बता रहे हैं सभी प्रश्न को भी अच्छी तरह से देखिएगा, ठीक है। और समझ में नहीं आता तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं इसको दोबारा समझाने का प्रयास जो है करूँगा।
तो आपका जो नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा, वे लोग भी खाद्य की दृष्टि से सर्वाधिक असुरक्षित होते हैं जो प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित होते हैं, जिन्हें काम करने की तलाश में दूसरी जगह जाना पड़ता है। कौन लोग जो खाद्य सुरक्षा से अधिक ग्रस्त होते हैं? तो देखिए जो जो है प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित होता है, यानी प्राकृतिक आपदाएं बोले तो जैसे बाढ़ आ गया जिसके कारण जो है गांव में पानी हेल या उनको जो है खाने के लिए रहने के लिए कुछ जगह नहीं, जिसके कारण जो है काम के लिए जगह जगह जो है तड़पते हैं, तलाश में भटकते रहते हैं। ठीक है, ये भी जो है खाद्य सुरक्षा से अधिक ग्रस्त है। आगे देखिए तीन नंबर का पॉइंट हो जाएगा, खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त आबादी का बड़ा भाग गर्भवती तथा दूध पिला रही महिलाओं तथा पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे का है। मतलब जो खाद्य असुरक्षा सबसे ग्रस्त कौन है? तो देखिए आपका जो इसमें जो है हो जाएगा पाँच वर्ष बच्चा हो जाएगा, महिला लोग जो है इसमें खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त है। ठीक है, आगे देखिए बारह नंबर का प्रश्न है, राष्ट्रीय मानवाधिकार के आयोग में आयोग के बारे में बताइए। तो देखिए उत्तर हो जाएगा, राष्ट्रीय मानवाधिकार जो है एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है जिसकी स्थापना मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को की गई। यानी आपका जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो उन्नीस सौ तिरानवे, कब? 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया। यह संविधान द्वारा दिए गए मानवाधिकार जैसे जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार आदि की रक्षा करता है और उनके प्रहार के प्रहारी के रूप में भी कार्य करता है। तो यह सब किसकी किसकी रक्षा करता है? जीवन का अधिकार का रक्षा करे, स्वतंत्रता का अधिकार का रक्षा, समानता, एक समान सभी को मानना, स्वतंत्र एक समान सभी को आज़ादी प्राप्त हो, जीवन जीने का सभी तरह से जो है सभी को एक तरह समान प्राप्त हो, और इसी को कहते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार। ठीक है, समझते जाइए और जहाँ से भी दिक्कत होता है कमेंट में जरूर बताइएगा। तेरह नंबर का प्रश्न कि भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव की क्या क्या चुनौतियां हैं? तो क्या क्या चुनौतियां जिसके कारण भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष जो चुनाव किया जाता है? तो देखिए आपका जो इसमें पहले लिखे कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की चुनौतियां में शामिल है। पहला हो जाएगा उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों की धन शक्ति, राजनीतिक मैदान में प्रवेश करने वाले आपराधिक तत्व, तीसरा हो जाएगा पारिवारिक राजनीतिक, चौथा नीतियों और व्यवहार में पट्टियों पार्टियों की समानता, पांचवा जगह नुकसान छोटे दल और निर्दलीय उम्मीदवारों को नुकसान। ये जितना भी पांच पॉइंट था ये आपका जो भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव की चुनौतियां है। ठीक है, सभी को देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हम लोग आपका जो चौदह नंबर प्रश्न की ओर। तो आपका जो चौदह नंबर का जो प्रश्न पूछता है कि भारत में वर्षा वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है क्यों? मतलब जब भारत में जब वर्षा होता है तो पूर्व से लेकर पूर्व आपका जो भारत के इधर हो या पूर्व से लेकर पश्चिम तक इसका जो घटते क्यों जाता है वर्षा? तो ठीक है, देखिए प्रायद्वीपीय भारत की आकृति त्रिभुजाकार है, जिसके कारण मानसून दो प्रकार दो भागों में बांटा गया। मतलब आपका जो भारत है ये प्रायद्वीपीय देश है, ठीक है, प्रायद्वीपीय देश में आता है भारत आपका जो प्रायद्वीपीय देश में आता है जो कि तीन और समुद्र से घिरा होता है, और ये त्रिभुजाकार होने के कारण, ये आपका त्रिभुजाकार होने के कारण जो मानसून जो दो प्रकार में बांटे, दो भागों में बांटा गया। तो देखिए आपका जो पहला पॉइंट हो जाएगा कि, कि देखिए अरब सागर शाखा बंगाल की खाड़ी शाखा दो भागों में बांटा गया था, उसका थोड़ा सा डिफाइन हम लोग देख लेते हैं। आर्द्रता से युक्त तो बंगाल की खाड़ी शाखा तीव्र गति से उत्तर पूर्व में प्रवेश करती है और वहां पर स्थित पहाड़ियों के से टकरा कर घनघोर वर्षा प्रदान करती है। यहाँ ऊंचे पर्वत जिसके पर्वतें हैं जिसके कारण मानसून पवन पश्चिम में गंगा के मैदान की तरफ मुड़ जाती है। जैसे जैसे ये पवन पश्चिम की तरफ बढ़ेगी वैसे वैसे इनकी आर्द्रता कम हो जाती है। यही कारण कि उत्तर भारत में पूर्व से पश्चिम की ओर जो है इसका वर्षा की मात्रा घटती जाती है। तो आपका देखिए इसमें जो है जहाँ जहाँ पहाड़ियों से टकराता है, ठीक है, अगर तीव्र गति से जो है आपका जो वर्षा होता है जहाँ जहाँ पहाड़ियों से टकराता है यहाँ ऊंचे पर्वत होते हैं और जिसमें जो पश्चिमी गंगा के जो मैदान है तरफ मुड़ जाता है। और जैसे जैसे ये पवन जो पश्चिम तरफ बढ़ती है, ठीक है, इधर बढ़ता है और वैसे वैसे इनकी आर्द्रता कम होती है और ये पूरब से पश्चिम की ओर, इधर पूरब से पश्चिम की ओर इनकी जो वर्षा में कमी आने लगती है, ठीक है। तो देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है कि देखिए फिर से आप सोच रहे होंगे सर आठ नंबर यहाँ से स्टार्ट हो गया फिर से। तो देखिए आपको जो प्रश्न के नंबर पर नहीं जाना, जितना भी प्रश्न बता रहे सब आपका जो तीन नंबर वाला प्रश्न है, ठीक है। तो सभी को अच्छी तरह से देखिएगा और जितना भी प्रश्न बता रहे सभी को अच्छी तरह से देखिएगा, क्योंकि आपका जो एग्जाम है अधिक से अधिक प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा। तो देखिए आपका जो प्रश्न पूछता है कि नाज़ी जो लोग है यहूदियों से घृणा क्यों करते थे, ठीक है। तो नाज़ी लोग आपका जो है नाज़ी लोग द्वारा यहूदियों से घृणा करने की निम्न वजह थी। पहला पॉइंट देकर लिखिएगा, नाज़ी विचारधारा के अनुसार नस्ली श्रेष्ठता के आधार पर यहूदी विश्व की सबसे निम्न स्तरीय नस्ल है तथा जर्मनी की सब सभी समस्याओं का मूल कारण यहूदी ही है। तो आपका जो जर्मनी का जितना भी समस्या का जो है मूल कारण कौन था, यहूदी था। और यहूदी जो है आपका जो नस नाज़ी विचारधारा के अनुसार नस्ली श्रेष्ठता के आधार पर यहूदी विश्व का सबसे स्तरीय निम्न स्तर था, ठीक है, नीचे वाला। देखिए आपका जो नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा, यहूदी लोग जो जर्मन समाज से बिल्कुल अलग बस्तियों में रहते थे जिन्हें घेटो कहा जाता था। तो देखिए जो आपका यहूदी जो लोग थे, यहूदी लोग, वो जो जर्मन समाज से बिल्कुल अलग रहते थे और जहाँ अलग रहते थे उस जगह का क्या नाम था, तो उस जगह का नाम घेटो था, ठीक है। आगे बढ़िए, तीन नंबर का पॉइंट है कि जर्मनी के अनुसार यहूदी आदतन हथियार और जो सुख सूदखोर थे, ठीक है। जो आपका जर्मनी के जो अनुसार यहूदियों आदतन हथियार और सूदखोर थे। और नेक्स्ट आपका जो अंतिम पांचवा पॉइंट हो जाएगा, यहूदी लोग मुख्य रूप से व्यापार और जो व्यापार और धन उधार देने का धंधा जो करते थे। तो यहूदी जो लोग हैं मुख्य रूप से धन जो देने का अधिकार धंधा करते थे, यानी उधार, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो नौ नंबर का प्रश्न की औपनिवेशिक काल में व्यापारिक खेती का क्यों विस्तार हुआ, दो कारण बताइए। इसका दो कारण बताना है जिसके कारण औपनिवेशिक काल में जो व्यापारिक खेती का जो है विस्तार हुआ। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा उस काल को जब अंग्रेज ने यहाँ अपना शासन किया, उसे जो औपनिवेशिक काल कहते हैं, और इस काल में खेती का खूब विस्तार हुआ जिसके मुख्य कारण निम्न है। तो ठीक है, जो जिस समय जो अंग्रेज जो है अपना शासन किया था उसी को औपनिवेशिक काल कहते हैं, और इसमें खेती का जो खूब विस्तार हुआ। हमको पॉइंट से बताना है, यानी दो पॉइंट इसमें आपको बताना है। तो दो पॉइंट कैसे होगा देखिए, तो पहला पॉइंट हो जाएगा अंग्रेज ने व्यापार की फसलों जैसे पटसन, गेहूं, गन्ना और कपास का खूब विस्तार किया, ठीक है, क्योंकि इनकी खेती से अधिक आय प्राप्त होने की संभावना थी और आपका हो जाएगा इंग्लैंड के कारखानों को कच्चा माल चाहिए था, इसलिए जो है इसलिए भी इस व्यापारिक फसलों की पैदावार को बढ़ाया गया। यानी जो अंग्रेज से मुख्य रूप से कौन सी फसल उगाया करते थे, पटसन हो गया, गन्ना हो गया, गेहूं और कपास, क्योंकि ये सब जो आपका फसलें था ये सब में उनकी जो है आमदनी यानी जो है कमाई बहुत ज़्यादा होता था और इसका जो मांग जो इंग्लैंड के कारखानों में बहुत था कच्चा माल के रूप में, ठीक है। तो इस इस खेती पर वो जो है बढ़ावा देते गए। आगे बढ़िए आपका जो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट प्रश्न पूछता है कि शहरी क्षेत्रों की अपेक्षा ग्रामीण क्षेत्रों में जो कैलोरी का आवश्यकता अधिक क्यों है। देखिए आपका उत्तर हो जाएगा चूंकि ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोग जो शहरी क्षेत्रों के अपेक्षा अधिक शारीरिक कार्य करते हैं, इसलिए ग्रामीण क्षेत्रों में कैलोरी आवश्यकता है शहरी क्षेत्रों की तुलना में अधिक। तो आपका जितना भी ग्रामीण क्षेत्रों में जो किसान है बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, ठीक है, शहरी लोग से ज़्यादा मेहनत करते हैं, इसलिए ग्रामीण क्षेत्रों को ज़्यादा कैलोरी देना चाहिए और शहरी को थोड़ा सा कम, ठीक है। आगे बढ़े ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि किस आपदा के दौरान जो खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होगी, प्रभावित होगी, ठीक है, किस आपदा के दौरान जो खाद्य सुरक्षा कैसे प्रभावित होगी। उत्तर हो जाएगा किसी जो आपका किसी आपदा के दौरान खाद्य सुरक्षा निम्नलिखित प्रकार से प्रभावित होती है। पहला पॉइंट हो जाएगा प्राकृतिक आपदा जैसे सूखा और बाढ़ के कारण खाद्यान्न के कुल उत्पादन में गिरावटी गिरावट आती है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा पॉइंट की खाद्य की कमी के कारण मूल्य जो है बढ़ जाते हैं, कुछ लोग ऊंचे मूल्य पर खाद्य पदार्थ नहीं खरीद पाते हैं। तीसरा पॉइंट हो जाएगा व्यापक भुखमरी से अकाल की परिस्थिति स्थिति बन सकती है जो हजारों लोगों के मौत का कारण हो सकता है। आगे बढ़िए आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है कि यदि जो है यह आपदा अधिक विस्तृत क्षेत्र में जो आती है तो लंबे समय तक बनी रहती है, जो भुखमरी की स्थिति पैदा हो जाती है।
तो देखिए जो आपका जो है खाद्य सुरक्षा जो है कैसे प्रभावित होती है, ठीक है। तो प्राकृतिक आपदा जैसे जो आपका बाढ़ और सूखा आ गया, ठीक है, बाढ़ आने से किसान का फसलें जो है जो पूरी तरह से गल जाता है और सूखा आने से यानी जो पानी नहीं पड़ता है तो किसान की फसलें जल जाता है, जिसके कारण जो उत्पादन में जो है गिरावट आती है, यानी जो फसल में कमी आने लगती है, ठीक है। और खाद की कमी के कारण जो इसका जो दाम जो बहुत ज़्यादा ऊपर चल जाता है और जिसके कारण जो कुछ लोग जो है इसे कुछ गरीब जैसे लोग हो जाएगा जो ज़्यादा वस्तुएं की मांग के सामान को नहीं खरीद पाएगा, क्योंकि उनके जो वेतन कम है और उचित मूल्य को कैसे खरीद पाएंगे। और ये जो व्यापार जो है भुखमरी का अकाल भी ले सकता है। अगर गरीब लोग इसे नहीं खरीद पाएंगे तो वो भूख के कारण क्या, मान चलिए चावल और गेहूं में साधारण तो है गरीब को जीने के लिए, यही सब महंगा हो जाए तो गरीब लोग कहाँ से खाएंगे, जो कि भुखमरी का अकाल का जो है अकाल का जो है कारण हो जाएगा, ठीक है। और इसमें हजारों लोग का मौत भी हो सकता है। और इस जो आपदा जो आता है जिसके कारण जो बहुत समय तक लंबे समय तक, मान चलिए गेहूं साल में एक बार उपजाया जाता है और जो आपका चावल भी साल में एक बार उपजाया जाता है, और ये आपका दोनों फसलें जो एक बार कम होता है, जिसके कारण जो ये एक साल तक जो है बहुत ही आपका जो आपदा विस्तृत कर लेता है, यानी बहुत ही भयानक अकाल, जिस कारण जो भुखमरी जो है इसकी पैदा स्थिति में पैदा हो सकती है, ठीक है। आगे बढ़िए, आपका जो बारह नंबर का प्रश्न है कि देखिए जितना भी प्रश्न बता रहे सभी को समझ भी लेते हैं तो एग्जाम में खुद पर लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है लोकतंत्र में चुनाव की आवश्यकता क्यों है, लोकतंत्र में ऐसा क्या कारण जिसके कारण जो चुनाव होता है, तो लोकतंत्र में चुनाव की आवश्यकता के निम्नलिखित कारण है। पहला हो जाएगा अधिकांश लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में लोग अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन करते हैं, बिना चुनाव के हम किसी भी लोकतंत्र की कल्पना नहीं कर सकते हैं। तीसरा हो जाएगा लोकतंत्र के बहाली के चुनाव से चुनाव के लिए चुनाव की आवश्यकता होती है। चौथा हो जाएगा चुनाव के माध्यम हम किसी भी सरकार को बदल सकते हैं। और पांचवा हो जाएगा चुनाव से हमें सही और मनपसंद प्रतिनिधियों और सरकार चुने जो है सकते चुन सकते हैं। देखिए अगर जो लोकतांत्रिक भारत जैसे विशाल लोकतांत्रिक देश है, ठीक है, मान चलिए भारत में चुनाव नहीं होता है तो चुनाव नहीं होने से जो आपका सरकार जो है हमेशा के लिए जो बन जाएगा और इस सरकार को राजनीतिक यानी राजतंत्र सरकार कहा जाएगा। और इसमें अगर चुनाव नहीं होता है तो जिस चुनाव नहीं होने के कारण जो है हम लोग जो नेक्स्ट पार्टी को वोट नहीं दे सकते और नेक्स्ट पार्टी को जब तक वोट नहीं देंगे तब तक ये सरकार जो है बदला नहीं जा सकता। इसलिए हमें जो मनपसंद सरकार को चुनने के लिए लोकतंत्र के चुनाव की आवश्यकता होती है। सिंपल लाइन में लिखिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़िए, आपका जो प्रश्न पूछता है मानवाधिकार से आप क्या समझते हो, उत्तर हो जाएगा मानवाधिकार से तत्पर उन सभी अधिकारियों से है जो व्यक्ति के जीवन स्वतंत्रता, समानता और प्रतिष्ठा से जुड़े हैं। यह अधिकार भारतीय संविधान के द्वारा प्रत्येक नागरिक को दी गई है। इन अधिकारियों में प्रदूषण मुक्त वातावरण में जीने का अधिकार, अभिरक्षा में यातनापूर्ण और अपमानजनक व्यवहार न होने संबंधित अधिकार और महिलाओं के साथ साथ जो आपका भ्रष्टापूर्ण व्यवहार का अधिकार शामिल है। तो यही सब आपका जो मानवाधिकार से आपका जो हो जाएगा, जिसमें आपका जो व्यक्ति के जीवन जीने के लिए स्वतंत्रता दिया जाता है, समानता दिया जाता है और प्रतिष्ठा भी जो है जुड़े जाते हैं। यही आपका जो मानवाधिकार हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि देखिए पूछता है कि आपका कि उष्णकटिबंध पर्णपाती वनों का जो है वन वर्णन करें और उनके मुख्य वृक्ष का नाम लिखिए। उष्णकटिबंध आपका जो पर्णपाती वन का वर्णन करना है और इसमें कैसा जो आपका वृक्ष पाया जाता है उनके नाम लिखना है, ठीक है। तो देखिए इसमें आपका जो है ये वन प्रायद्वीपीय में अधिक वर्षा वाले भागों में जो उत्तर प्रदेश व बिहार के मैदानी भाग में पाए जाते हैं। मतलब कहें तो ये जो आपका है जो प्रायद्वीपीय जो देश है जैसे भारत है, ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत जो देश है इसके भाग जो आपका उत्तर प्रदेश बिहार जो इसका राज्य है भारत का, इसी मैदानी भाग में पाया जाता कौन, तो उष्णकटिबंध पर्णपाती वन। भारत में यह वन जो है बहुतायत में पाए जाते हैं। इन्हें मानसून वन भी कहते हैं। ये जो आपका 70 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। जल उपलब्धता के आधार पर इन वनों को आर्द्र और शुष्क पर्णपाती वन कहते हैं। मतलब जो जल उपलब्धता के आधार पर इन वन को क्या आर्द्र यानी जो नमी और शुष्क यानी जो गर्म, मतलब जो है बहुत सूखा वन भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो वर्षा बहुत कम होता है। और इसमें जो वृक्ष का नाम हो जाएगा सगौन सागौन। इन वनों की सबसे प्रमुख प्रजाति है बांस, साल, शीशम, चंदन, रवेर, कुसुम, अर्जुन तथा शततूत के वृक्ष जो व्यापार व्यापारिक महत्व वाले प्रजातियां है। ये जो आपका जो उष्णकटिबंध वर्षा वन आपका जो पर्णपाती वन के वृक्षों का नाम है, ठीक है। तो देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है, देखिए आप सोच रहे हैं कि सर फिर से 8 नंबर स्टार्ट हो गया। मैंने अभी आपको बताया कि आपको जो है प्रश्न के नंबर पर नहीं जाना है, जितना भी प्रश्न बता रहे हैं आपका सब जो है 3 नंबर वाला प्रश्न है, ठीक है। और 2 नंबर वाला प्रश्न का वीडियो अपलोड हो चुका है, उसे देख लीजिएगा। और आपको जो 5 नंबर वाला प्रश्न का वीडियो कब चाहिए कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो देखिए आपका जो प्रश्न पूछता है कि जर्मनी में नाजीवाद के उदय के जो है क्या कारण, ठीक है। जर्मनी में किसके कारण नाजीवाद का जो है उदय हुआ, इसका कारण क्या था? जर्मनी में नाजीवाद का उदय का मुख्य कारण जर्मनी की आर्थिक मंदी है, वाइमर गणराज्य की असफलता, समाजवाद का डर, यहूदियों की विरोधी नीति और जर्मनी के संविधान की कमियां और हिटलर का व्यक्तित्व, ये सभी जो आपका कारण थे जिनसे जर्मनी में नाजीवाद का जो उदय हुआ। तो जर्मनी में जो है मुख्य कारण क्या था नाजीवाद का उदय होना, तो आर्थिक मंदी है, वाइमर गणराज्य का जो है वाइमर गणतंत्र की असफलता, और समयवाद का डर, यही जो आपका जो यहूदियों के विरुद्ध नीति था, जिसके कारण जो नाज़ीवाद जो है आपका जो जर्मनी में इसका जो उदय ज़्यादा होने लगा, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है, बस्तर के लोगों ने अंग्रेज के विरुद्ध विद्रोह क्यों किया? तो बस्तर के जो लोग थे अंग्रेज के विद्रोह विरोध जो विद्रोह क्यों किया? तो देखिए आपका उत्तर उस जगह जो बस्तर में आदिवासियों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध अठारह सौ उनसठ में साल के वृक्ष को बचाने के लिए विद्रोह किया था। तो किस लिए किया? तो अठारह सौ उनसठ में जो साल के जो वृक्ष है इसको बचाने के लिए जो आदिवासी जो अंग्रेज से विद्रोह किया, जिससे कोई विद्रोह के नाम से जाना जाता है। बस्तर में आदिवासी जन जीवन पूर्णतः वनों एवं उससे मिलने वाले वनोपज पर भी आधारित होते हैं, क्योंकि ये जो आदिवासी जो है ये सब वृक्ष पर ही आधारित इनका जीवन था। वन और आदिवासी का अटूट गठबंधन हजारों साल पुराना था और इसका जो संबंध जो बहुत ज़्यादा हजारों साल वर्ष जो इसका पुराना था संबंध, ठीक है। वनों के लिए आदिवासी जो जान दे भी सकते हैं, जान ले भी सकते हैं, यानी जो एक दूसरे से इनका जो बहुत लगाव था किसके वृक्ष के, तो साल के वृक्ष और आदिवासी के बीच जो लगाव बहुत ज़्यादा था, जिसके कारण जो ये अंग्रेज के जान ले भी सकते हैं और दे भी सकते हैं। इस प्रकार वनों को बचाने के लिए बस्तर के लोगों ने अंग्रेजी के विद्रोह विरुद्ध जो है विद्रोह किया। तो साल का जो आपका वृक्ष था उसको बचाने के लिए जो आदिवासी जो है किसके किससे विद्रोह किया, तो अंग्रेज से विद्रोह किया। तो देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है, भारत में निर्धनता रेखा का आकलन किस प्रकार किया जाता है, ठीक है। उत्तर हो जाएगा भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण करते समय जीवन निर्वाह के लिए खाद्य आवश्यकता, क्या आवश्यकता, कपड़े, जूते, ईंधन और प्रकाश से चिकित्सा एवं चिकित्सा संबंधित जो आवश्यकताएं आदि पर आपका जो विचार किया जाता है। और आगे क्या लिखा है उसे देखिए, निर्धनता रेखा का आकलन करते समय खाद्य आवश्यकताएं के लिए वर्तमान व चिन्ह कैलोरी आवश्यकता पर आश्रित है। भारत में स्वीकृत कैलोरी आवश्यकता ग्रामीण क्षेत्रों में चौबीस सौ कैलोरी है प्रति व्यक्ति प्रतिदिन और नगरीय क्षेत्रों में इक्कीस सौ कैलोरी और प्रति व्यक्ति प्रतिदिन है। इसे कम होने पर उसे निर्धनता रेखा से नीचे माना जाता है। मतलब देखिए आपका जितना भी ग्रामीण क्षेत्र में जो किसान रहते हैं, जितना भी लोग रहते हैं, उन जो वो सब जो बहुत ज़्यादा काम करते हैं, जिस कारण उनका कैलोरी भी ज़्यादा होना चाहिए। और शहरी क्षेत्रों में देखिए इक्कीस सौ कैलोरी इसलिए है क्योंकि शहरी क्षेत्रों में जो है ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में काम बहुत कम होता है, ठीक है। और ऐसे स्थिति में इसे जो है निर्धनता रेखा के नीचे माना जाता है। आगे बढ़िए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है कि भारतीय खाद्य निगम जो एफ सी आई किसानों से अनाज कैसे खरीदती है। उत्तर जगह भारतीय खाद्य निगम किसानों से उनके अधिक गेहूं तथा चावल खरीदता है, उनका भंडारण करता है, किसानों को उनकी फसल के लिए उचित मूल्य प्रदान करता है जिसे न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं। इस प्रकार एफ सी आई जो भंडारण करता है। तो सबसे ज़्यादा जो भारतीय खाद्य निगम जो किसानों से क्या खरीदता है, गेहूं खरीदता है और चावल खरीदता है और उनका भंडारण करता है। किसानों को उनके फसल के उचित मूल्य दिया जाता है, जिन्हें न्यूनतम मूल्य इसलिए कहते हैं क्योंकि उनका जो फसल कभी बर्बाद भी हो जाता है, जिसके कारण थोड़ा सा फसल उपज होता है, ठीक है, थोड़ा सा उपज होता है, जिसके कारण जो भारतीय खाद्य निगम जो एफसीआई है उन्हें उसी मूल्य पर जो है अनाज खरीदते हैं जैसे कि पिछली बार खरीदे थे। इसी के कारण इनको जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ के आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है कि चुनाव को लोकतांत्रिक बनाने का मानने का विभिन्न आधार क्या है, ठीक है। उत्तर हो जाएगा चुनाव के बिना लोकतांत्रिक परिकल्पना परिकलन कल्पना जो है नहीं किया जा सकता है। एक तरह से लोकतंत्र और चुनाव को एक दूसरे को पूरक माना जाता है, यानी एक दूसरे को पूरक माना जाता है, यानी प्लस वाला जो जुड़ जाता है। चुनाव और लोकतंत्र, अगर चुनाव और लोकतंत्र एक साथ नहीं होगा तो जो देश जो है आपका जो लोकतांत्रिक नहीं होगा। चुनाव में अपने मतदान की शक्ति का प्रयोग करके एक नागरिक वर्ग कई बड़े परिवर्तन ला सकता है और इसी के कारण लोकतांत्रिक में प्रत्येक व्यक्ति को उन्नति का समान अवसर प्रदान होता है और जो है लोकतंत्र में चुनाव का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो किस प्रकार महत्व है, मान चलिए किसी किसी जो किसी वर्ष में जनता जो है किसी दल को चुनाव करती है और वो जो है पार्टी जो है जो घूसखोर हो जाता है, मान चलिए किसी प्रकार का जो है वो मान तो देखिए किसी भी जो पार्टी को बदलने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत क्या है, चुनाव है, ठीक है। अगर मान चलिए चुनाव ही नहीं होगा तो ये राजनीतिक जो आपका लोकतांत्रिक देश नहीं कहलाएगा बल्कि राजतंत्र हो जाएगा। चुनाव के कारण जो है जो लोग जो जनता जो है पार्टी को बदलते रहते हैं। किस लिए बदलते हैं, मान चलिए किसी भी पार्टी को चुनाव करते हैं और वो जो है उनका काम नहीं कर रहा तो ये जो जनता है जो उन पार्टी को बदल भी सकता है, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न है तेरह नंबर के संवैधानिक उपचार का अधिकार से आप क्या समझते हैं। उत्तर हो जाएगा संवैधानिक उपचार का अधिकार संविधान द्वारा नागरिकों को दिया गया वह अधिकार है जिसके तहत वह अपने मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में सीधे उच्च न्यायालय से उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय जो जा सकता है। मतलब संवैधानिक उपचार ऐसा अधिकार है जिसके द्वारा देखिए संविधान में टोटल आपका छः गो अधिकार दिया है, ठीक है, जिसे मौलिक अधिकार कहते हैं, उसी में से एक आपका संवैधानिक उपचार का अधिकार है। और इसके कारण जो है इसके तहत जो है जो लोग जो इसका उल्लंघन करने पर सीधा उच्च न्यायालय से सर्वोच्च न्यायालय भी जा सकता है, ठीक है। और इस वीडियो का आपका जो आखिरी प्रश्न यहाँ पर पूछता है कि भारत के जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक है। उत्तर हो जाएगा भारत के जलवायु को प्रभावित करने वाले जो है कारक अक्षांश, ऊंचाई एवं वायु दाब, पवन, समुद्र से दूरी, पश्चिमी विक्षोभ तथा महासागरीय धाराएं जो इसी कारण जो है क्या भारत की जलवायु प्रभावित होता है। और आगे देखिए क्या लिखा है कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले देश का अक्षांशीय स्थिति महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। भारत जो है गोलार्ध की मतलब जो एशिया उतले गोलार्ध में एशिया महाद्वीप के दक्षिण में स्थित है, ठीक है, जो कि जिसका बीच बीच क्या कौन सा रेखा है, कर्क रेखा इसके मध्य से होकर गुजरती है। भारत के इस विशिष्ट स्थिति के कारण इसके दक्षिण भाग में उष्णकटिबंधीय जलवायु तथा उत्तरी भाग में महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है। इसी के कारण जो है क्या इसका जो जलवायु जो प्रभावित तो होता है भारत का, ठीक है। तो देखिए आपका जो इसी की तरह यह वीडियो भी समाप्त हुआ, जो कि इसमें टोटल आपका जो तीन नंबर का प्रश्न था। और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और आपको जहाँ से भी दिक्कत होता है कमेंट में जरूर बताएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।